नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. America के रक्षा विभाग Pentagon ने एक रिपोर्ट जारी की है जो भारत के साथ साथ पूरे विश्व को चौंकाने वाली है। अमेरिका के रक्षा विभाग के अनुसार चीन LAC के निकट युद्ध की बड़ी तैयारी कर रहा है, जो भारत के लिए खतरा साबित हो सकता है। अमेरिका रक्षा विभाग Pentagon द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में खुलासा किया गया है कि LAC पर जारी गतिरोध के बीच चीन ने अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास के इलाके में फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क के तार बिछा दिए हैं ताकि इन इलाकों में संचार सुविधा को बढ़ाया जा सके। अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर अपनी गतिविधियों को बढ़ाकर चीन LAC पर किसी बड़े युद्ध की तैयारी में है। वहीं Pentagon की रिपोर्ट में ये भी खुलासा किया गया है कि चीन तेजी से अपने परमाणु शक्ति में भी वृद्धि कर रहा है। साल 2030 तक चीन के परमाणु हथियार की संख्या 1000 हो सकती है। Pentagon ने अपनी रिपोर्ट के हवाले में कहा कि साल 2020 में चीन और भारत के बीच उपजे सीमा विवाद के दौरान चीनी सेना ने पश्चिमी हिमालय के दूर दराज में इलाकों में फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क स्थापित किया ताकि इन इलाकों में तेजी से संचार प्रदान किया जा सके और विदेशी इंटरनेशनल से सुरक्षा की जा सके। साथ ही रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि ऑप्टिकल फाइबर के सेटअप में उन्हें सीमा पर खुफिया गतिविधियों, निगरानी और सैन्य गतिविधियों को तेज करने में मदद मिल रही है। Pentagon की एक रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि कोरोना वायरस महामारी के बावजूद चीन ने भारत के साथ सीमा तनाव जारी रखा और सीमा पर अपने सैन्य गतिविधियों को तेज किया। साथ ही रिपोर्ट में कहा गया है कि सीमा तनाव को कम करने के लिए दोनों देशों के बीच हो रहे राजनयिक और सैन्य संवादों के बावजूद चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। चीन ने LAC पर अपना दबदबा बढ़ाने के लिए सैन्य कार्रवाई में कोई कमी नहीं की, लेकिन भारत की अपनी सीमा पर मुस्तैद है। इसके अलावा अमेरिका रक्षा विभाग की रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि चीन तेजी से परमाणु हथियार को बढ़ा रहा है। रिपोर्ट के अनुसार अगले छह सालों में चीन के पास परमाणु हथियार की संख्या 700 हो सकती है और 2030 तक यह आंकड़ा 1000 के पार पहुंच सकता है। हालांकि रिपोर्ट में ये नहीं बताया गया कि आज चीन के पास कितने परमाणु हथियार हैं, लेकिन एक साल पहले अपनी रिपोर्ट में Pentagon ने दावा किया था कि चीन के पास लगभग 200 से कम परमाणु हथियार थे। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।